तो मस्जिद कूफा के अंदर में आप देख रहे हैं एक छोटा सा पिलर है यह दरसल एक घड़ी है यह अभी जो यहां की मुझदीन है वह आपको डिटेल्स में बताएंगे तो असलाम वाले में दोस्तों कैसे आप समझे आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आप मेरे पीछे का व्यू देख सकते हैं दोस्तों यह है मस्जीद कूफा इससे पहले मैंने आपको जैरत यहां की कराई हुई है लेकिन मस्जीद कूफा के अंदर में बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं जिसके बारे मुझे खुद नहीं पता था तो इस वीडियो को आप एंड तक दिखिए आपको यहां पर ऐसी इती आपको यहां की उज्यद कूफा की आपको यहां की रॉजद की देंगी यह विद्ट के रौसे धाटी देख चीज एंड रेकेकर यह डिया हैं लुद ओनो ऐसा की यहां रोजा ताल का टुरी करबला है इंड़सनल की करबला और स्थर्भास अलाहिए इसलाम के रोजा और एखार गॉवड़ा की करबला है वहां इमाम रजा रिखाल म करौज़ा इसलाम करौज़द के यहां पर काफी इबादत गाए है और खास कि यह मजगत GOOPHA है इसे करब्ला कल दो चै lifts records यहां किसे वीडियो में मजिदुकूफा के बारे में कहीं मुझेज़ा कुफा तो वीडियो का आप एंट तक देखते रहे हैं इंशालला मैं आपको सारी चीज़े इस वीडियो में क्लियर करने वाद हूँ यह है मस्जीद कूफा आप देख सकते हैं इसका भी बहुत बड़ी मस्जीद है मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ तो पहले आप जारते हजरते मुस्लिम अलाहिससलाम पढ़ लें यहां पर उसके बाद मैं आपको इनके रोजे की जारत कराता हूँ दोस्तों यह रोजा है जनाब मुस्लिम बिन अकील का यह मजीद कूफा के अंदर ही जब भी आप आएंगे तो यहां की तिखारत आप जरूर करें भी आद करें जरूर करें जरूर करें तो दोस्तों ये है जनाब मुफ्तार का रोजा अभी मैं आपको अंदर ले चलता हूँ और अंदर के जायत करवाता हूँ आपको मजीद कूफा के अंदर में एक कुवा है आप देख रहे हैं अभी मुझे इसकी हिस्ट्री नहीं पता है तो मेरे साथ जनाब मौझूद है तो वो आपको पूरी बात बताएंगे इसके बारे में किये है मुझे नहीं के मजीद कूफा में अब देखित आदन वगारा देते ही मजीद कूफा में कुवा हैं तो अब यह मुझे नहीं की बताएंगे आपको ठी जिए तो ऐसमें से उनके तंदूर में से पानी अबला अब लाड़ा के पूरी दुन्या में पहला उनकी कश्टी भी उची हुई उनकी बीवी भी कश्टी पर नहीं आई और इसके बैटा कहने लगया मैं पहाड़ की चोटी पचल जाओंगा वो भी नही आया वह गर्क हो गए वह गर्क हो गए लेकिन चिती मखलूख कश्टी पर आ गई उससे दुन्याद बसी अब जो भी मखलूग सारी मखलूग उसमें आ गई थी जो वो इससे दुन्या पहली अब इसके बाद में यह हो गया बहुत बड़ा गार जिजिज जब पानी तबला हो गया तो वो तंदूर के बज़ाए वो तब लगार हो गया तो यह वो बॉली है जी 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 जो आप देख रहे मैं आप देख रहे हैं एक छोटा सा पिलर है यह दरसल एक घड़ी है अभी जो यहां की मोज़िन है वह आपको डिटेल्स में बताएंगे तो तो पहले जमाने में तो घड़ी थी नहीं तो दिन में सूरज की कि मतलब परचाई से टाम देखा जाता तो यह वो घड़ी है यह आप देख रहे हैं कि अगर जो मतलब रात को सिटारों से टाम देखा जाता था कौन सितारा किस वक्त कहां पर आता है उस हिसाब से सुबह की जान होती ती तो इस से तरह से यह पहले का वक्त देखने की टाम है जब मैं अंदर आया था तो मैं यह चोटा सा पिलर देख रहा था मैं समझ नहीं बार आता है कि यह है तो अभी यहां के जो मुझीन तो उन्होंने प्रोड़ा क्लियर कर दिया है यह एक घड़ी एक है जिसको लोग देख कर टाइम का पता करते थे कि कब मागरिब का टाइम हुआ कब एशा का टाइम हुआ कभ सुब का टाइम हुआ को सारी चीजे यहां पर पता चलती थे इस एक्ष pug Live. से मैंने अभी देखा तो मुझे परता चलिए लाइज द अभराई में को मसल्ह है यह जी यह ज़िय जी यह दन्हों का मुसल्ह है लो मा स्व लोर महमम्मा पहले जाए तो मैं आप कि यह किसका मसल्डा है तो भी मौजण साथ में पुरी बाती क्लेए कर दिया है कि यह भली अमाज रही कुछ मेश्या है रिना-धा का यह मकाम जर्वत है यहां मौला देखे थे दिया है बहुत-बहुत शुक्रिया रहे हैं तुस्त-जारतकरिए दोसरों को विजारत करवाई है वीडियो को शेयर करिए आगे तो यह जो दर्वाजा आप देखना है यहां से मौला इस दर्वाजे से तश्रीफ लाते थे जैसे कि यहां के मुझ्जीन है उनों मुझे पता है वह मकाम है घर जिस घर से वह आते थे वह वहां लोग किराह पर रहते हैं वह घर तब द द द जी जी ए तो वही मतलब जैसे कर शबी यहां ए शब प्रक्रापन है तो यह उदर से यह आज़साद अलीछ आज़से से आते हैं मौला अली आज तस श्रीफ लाते हैं तस श्रीफ लाते भी द आफोने हैं आज कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो को कर दो कर दो कि आज बता रहें कि पूरे शहर वे ताजी जो हैं जी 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 जो फोलोगा है खाने सच्ते हैं जिंवे और अज़ा आजहर हैं रहते हैं यह हसमाद के दो द fotाविय हॉपन होते हैं यह पूरा ऑडियह हैं जी सब ताज़ दफन आ हिंग अचाह हैं तो सब थे सब गड़े बने में चुछ इसा बहुते哦 कि जो कुछ चूछaving ज़ए तो द्पना दिया जाता है जैए नही जानावाद जरी वो जो सेनाबाद की जरी दफन होती थी ये वो गड़ा है और एक और गड़ा है चुपता जिये का तो ये बड़े बड़े गड़े हैं अच्छा तो बहुत बहुत शुक्री आपका